हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें मैं एक ऐसे डाउट को क्लियर करूंगा जो ऑलमोस्ट सभी के मन में है। कई भाई के मन में ये बहुत बड़ा डाउट है या फिर क्वेश्चन भी है, अगर German Shepherd puppy के चेस्ट पर या फिर पैरों पर वाइट स्पॉट आ जाता है तो वो मिक्स ब्रीड का पपी होता है या फिर hundred and one percent pure होता है। तो इसी के बारे में बताऊंगा इस वीडियो के अंदर और वो भी विद प्रूफ बताऊंगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले German शेफर्ड डॉग ब्रीड के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। आप सभी को मैं क्लियर कर दूं, जर्मन शेफर्ड एक ऐसी डॉग ब्रीड है जो बहुत सारे कलरों में अवेलेबल है। Like German shepherd jet black में भी आते हैं, प्योर वाइट में भी आते हैं, ब्लैक एंड टैन में भी आते हैं, ब्लैक एंड रेड में भी आते हैं, एटसेट्रा। इसके बहुत सारे कलर अवेलेबल हैं। तो कहीं ना कहीं इतने सारे कलर होने की वजह से कई बार जर्मन शेफर्ड के पपी में वाइट स्पॉट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। लाइक उसके चेस्ट पर वाइट स्पॉट कभी कभार आ जाता है, पैरों पर आ जाता है, यहाँ तक कि उसका जो मज़ल होता है उसके नीचे वाले लिप पर भी वाइट स्पॉट देखने को मिल जाता है। तो इससे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वो पपी मिक्स है, वो puppy hundred and one percent pure होता है। इसमें आपको कभी भी घबराने वाली ज़रूरत नहीं है। अक्सर जर्मन शेफर्ड के पपी में वाइट स्पॉट देखने को मिल जाते हैं। अब बहुत से भाई इस चीज़ का प्रूफ भी मांगेंगे कि भाई प्रूफ क्या है कि वाइट मार्किंग वाले पपी प्योर होते हैं। चलिए मैं प्रूफ भी बता दूं। तो इंडिया के अंदर एक ऐसा नाम जो कि जर्मन शेफर्ड की डॉग ब्रीडिंग में बहुत बहुत ज़्यादा फेमस है और ऑल ओवर इंडिया इनके पपी सेल होते हैं, ये नाम है प्रेम गरेवाल। आप फेसबुक पर जाकर इसी नाम से इनकी प्रोफाइल चेक कर सकते हो। इनके पास एक डॉग है जो है इंडियन चैम्पियन विलियम, ये जर्मन शेफर्ड डॉग ब्रीड है। और दोस्तों आप चेक करोगे इसकी चेस्ट पर वाइट स्पॉट है, थोड़ा सा आप स्क्रीन पर देख सकते हो। अगर दोस्तों ये मिक्स डॉग ब्रीड होती ना तो आज इंडियन चैम्पियन नहीं होता और इसके puppy all over India sale नहीं हो रहे होते, वो भी पचास पचास साठ साठ हज़ार रुपए के, क्योंकि विलियम एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लाइन है, वो इंडियन चैम्पियन बन चुका है अब। और दोस्तों इसके कुछ रिजल्ट की बात करें, इसके पपी की बात करें तो अक्सर विलियम के पपी में वाइट स्पॉट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। आपके सामने विलियम के पपी के कुछ फ़ोटोज़ हैं, आप क्लियरली देख सकते हो इनके पैरों पर या फिर इनके चेस्ट पर वाइट स्पॉट हैं। और दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है अगर इनके चेस्ट पर या लेग पर वाइट स्पॉट है तो ये मिक्स ब्रीड है। ये hundred and one percent German shepherd है और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लाइन के पपी हैं, विलियम लाइन है इनकी, ठीक है। और दोस्तों ये ऑल ओवर वर्ल्ड और सॉरी ऑल ओवर इंडिया पचास पचास साठ साठ हज़ार रुपये के पपी सेल करते हैं, क्योंकि बस इनका नाम चलता है, इनकी ब्रीडिंग बहुत ज़्यादा फेमस है। ये रहा प्रूफ जो भाई ये सोचते हैं कि अगर वाइट स्पॉट है जर्मन शेफर्ड में तो वो मिक्स ब्रीड है। आप सभी को मैं दोबारा बता रहा हूँ, अगर जर्मन शेफर्ड में कभी भी उसके पैरों पर, उसकी चेस्ट पर, उसके मुंह पर कहीं वाइट स्पॉट आ जाता है तो वो मिक्स ब्रीड नहीं होता, वो बल्कि प्योर होता है हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो इसमें कभी भी आप घबराओ मत, इसमें घबराने वाली बात भी नहीं है। जब भी आप पपी लो, अगर आपके साथ कुछ ऐसा होता है तो इसमें आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, आप वो पपी ले लो क्योंकि वो hundred and one percent pure है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching, please subscribe my channel.